जय हिंद दोस्तों, welcome back my channel friend. आज हम देखने वाले हैं एक्सेल एक्सेल के अंदर एक इंपॉर्टेंट फीचर जिसका नाम है format painter. Format painter friend इतना इंपॉर्टेंट एक टूल है एक्सेल के अंदर जिसका आप यूज़ करके अपने पर्टिकुलर गिवन डाटा में अगर कोई भी एक आपको ऐसा डाटा मिला है जिसके अंदर फॉर्मेटिंग जो की गई है वो प्रॉपर तरीके से नहीं है, इसलिए इसका नाम फॉर्मेट रखा गया है। तो आज हम जानने वाले हैं कि कोई भी आपको दिया गया डाटा जिसमें फॉर्मेटिंग प्रॉपर तरीके से नहीं है तो इस टूल के माध्यम से कितना ईजिली आप उस डाटा को फॉर्मेट कर सकते हो जिस भी फॉर्मेट में आप चाहते हो। थोड़ा सा थ्योरिकल पार्ट देख लेंगे ताकि आपको कुछ भी दिक्कत होती है तो आप इस थ्योरिकल पार्ट से इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो यहाँ कुछ चीज़ें लिखी गई हैं जो मैंने मेंशन कर दी हैं ताकि आपको पता चल जाए कि Format Painter बेसिकली होता क्या है, काम क्या करता है, ठीक है ना। मैं आपको दिखा देता हूँ वरी थोड़ा सा एक्सेल पे पहले, उसके बाद हम एक बार थ्योरिकल पार्ट देख लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। चलते हैं वही एक्सेल शीट पे। जैसे कि फ्रेंड आपको मेरी एक्सेल शीट दिख रही होगी, यहाँ मैंने कुछ डाटा ले रखा है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पूरा डाटा लिखा हुआ, ID, first name, last name and date of birth. तो आप अगर डेट ऑफ बर्थ सेक्शन पे जाके देखेंगे तो वहाँ पे कुछ डाटा जो लिखा गया, जो डेट ऑफ बर्थ लिखी गई है एक फॉर्मेट में नहीं है, पर्टिकुलर फॉर्मेट में नहीं है। लाइक किसी में या तो फॉन्ट बड़ा है, किसी में इटैलिक हो रखा है, किसी में बोल्ट हो रखा है, किसी में कलर है तो किसी में नहीं है, किसी में साइज़ बड़ा है। तो आप देख सकते हो कि मतलब एक अनफॉर्मेट में है, एकदम फॉर्मेटिंग प्रॉपर तरीके से नहीं है। या तो आप पहले इसको पर्टिकुलर डाटा को को टाइप करें अपने मैनुअली तो उसको फॉर्मेट में लेके आएँ, या आप Format Painter का यूज़ करें तो आप एकदम पूरे के पूरे डाटा को एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में ले आएंगे। तो हम यूज़ देखने वाले हैं वो कैसे काम करता है और Format Painter का क्या प्रॉपर यूज़ है। तो एक बार थोड़ा थ्योरिकल पार्ट देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम एक बार फिर से एक्सेल शीट पे आते हैं और देखते हैं फ्रेंड, ठीक है। चलिए एक बारी थ्योरिकल पार्ट पे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड यहाँ पे वही चीज़ लिखी गई है कि पर्टिकुलर कोई भी आपको डाटा गिवन है, लाइक परसेंटेज है, करेंसी में है, साइज़ कलर है, बोल्ट है, टैली के अंडरलाइन है, कोई कलर में दिक्कत है, मतलब कोई पर्टिकुलर फॉर्मेट में आपको डाटा दिया गया है और वो अरेंज नहीं है और आप उसको पर्टिकुलर फॉर्मेट में चाहते हो तो आप Format Painter का यूज़ करके उसको ईजीली एक फॉर्मेट में ला सकते हो आप, ठीक है। तो how to use format painter, तो आपको कहाँ से मिलेगा, क्या है वो, तो आपको सामने वो आइकन मिल जाएगा, जैसे कट और कॉपी का आपको जहाँ पे आइकन दिखते हैं जस्ट उसके नीचे ही आपको ये Format Painter का ऑप्शन दिया जाता है। Format Painter एक्टिव कैसा होता है, अपने पर्टिकुलर सेल को आ, क्लिक करा, उस पर कंट्रोल ए करा, सिलेक्ट करा, और जब आप Format Painter पर क्लिक कर दोगे तो उसके साइड में एक डॉटेड लाइन बन जाएगी और उसके बाद जिस भी आपको सेल पे उसको फॉर्मेट को लाना है वहाँ पे प्लस और ब्रश का साइन बन जाएगा, यानी कि वो एक्टिव हो चुका है फ्रेंड, ठीक है। ये वो बेसिक पार्ट है।
ठीक है, कुछ एक्सेल Format Painter में मतलब क्या टिप्स आपको याद रखने की, how to copy format painting range मैं आपको बता दूंगा वहाँ पे एक बारी। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो आपको पता होना बहुत ज़रूरी है कि how to copy from non adjacent cell. तो ये एक इंपॉर्टेंट है, उसको कैसे करना है, वो कैसे होगा, नॉन एडजेसेंट सेल कैसे काम करती है, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होता है फ्रेंड, ठीक है ना। डबल क्लिक करना पड़ता है, वो आप पढ़, पढ़ लेना, मैं आपको बाकी पूरा प्रैक्टिकल वेरी दिखा दूंगा, ठीक है फ्रेंड। तो ये आप जरूर रीड आउट कर लेना, थ्योरी पार्ट है, ताकि आपको ये ईजिली अंडरस्टैंडिंग हो, ठीक है। How to copy formatting, ये पूरा चीज़ आप एक बार इसको अपना पढ़ लेना। अब हम चलते सीधे एक्सेल पे और देख लेते हैं पूरा प्रैक्टिकली एक बारी। सो फ्रेंड, आपको दिख रहा होगा डाटा है मेरे पास प्रॉपर, ठीक है। तो सबसे पहले हम यूज़ करने वाले हैं डेट ऑफ बर्थ पे। मैं चाहता हूँ जो मेरी सेल है एच टू, आपको दिख रहा होगा एच टू, मैं चाहता हूँ कि मुझे इस फॉर्मेट में सारी डेट ऑफ बर्थ मिले, इस फॉर्मेट में मुझे सारी क्या मिले, डेट ऑफ बर्थ मिले। तो उसके लिए मैं क्या करूँ कि मुझे सारी डेट ऑफ बर्थ मिल जाए, या तो आप एक मैनुअली टाइप करें पर्टिकुलर पर्टिकुलर, या Format Painter का यूज़ करें, ठीक है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा Format Painter का आइकन लगा हुआ है, मैं सर्कल बना रहा हूँ, ये जस्ट इसके पास में ये फॉर्मेट आइकन है जहाँ ब्रश बना होता है, ठीक है, ये Format Painter होता है। तो मैं क्या करने वाला हूँ, अब मैं इस पर्टिकुलर, अ, सेल में इसको मैं इस फॉर्मेट में पूरा का पूरा ये फॉर्मेट चाहता हूँ। तो मैं क्या करूँगा फ्रेंड, पहले मैं इस फॉर्मेट में जाता हूँ, तो यानी कि मैं इस पर क्लिक करूँगा, अब ये एक्टिव हो चुका है, यानी कि मैं कुछ भी करूँगा तो इस सेल में इंप्रूवमेंट आएगी, ठीक है। मैंने करा, क्लिक करा, आप देख सकते हो ये अब ये एक्टिव हो चुका है मेरा Format Painter. आप देख रहा हो, देख सकते हो प्लस और, अ, ब्रश का शाइन बन चुका है इसमें, यानी कि एक्टिव हो चुका है। अब मैं अप्लाई करने वाला हूँ, या तो मैं एक पर्टिकुलर मैनुअली करूँगा, एक एक करूँगा तो ये एक एक को सेट करता जाएगा, देख सकते हो ये अब उसी फॉर्मेट में आ गया, पहले वाले फॉर्मेट में आ चुका है। पर मैं चाहता हूँ कि पूरा ही एक बारी में सेलेक्ट हो जाए, तो मैं दोबारा से जाऊँगा, एक्टिव करूँगा, ये एक्टिव हो चुका है। अब मैं पूरे पे लगा दूंगा और आप देख सकते हो फ्रेंड पूरा का पूरा फॉर्मेट अब मेरा पर्टिकुलर इसी फॉर्मेट में भी ये आ चुका है, पूरा पूरा देख सकते हो। तो कितना भी बड़ा आपके पास फॉर्मेट हो, कोई ज़रूरी नहीं है डेट ऑफ बर्थ लीजिए, कोई भी पर्टिकुलर फॉर्मेट हो जिसमें आप चाहते हो इस पूरे ही फॉर्मेट को, तो आप इस Format Painter का यूज़ करके बहुत ही ईजिली इसको कर सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। बहुत ही यूजफुल डाटा है, बहुत ही यूजफुल टूल है, बहुत ही यूजफुल, फीचर है। लाइक मैं आपको एक और एग्जांपल दे देता हूँ इसका, ठीक है फ्रेंड, थोड़ा वीडियो बड़ी हो जाएगी, प्लीज़ देखना इसको, आपका यूजफुल टूल है, आपके काम आएगा। लाइक मैं चाहता हूँ लास्ट नेम है, मैं उसको कलर कर देता हूँ, लाइक मैंने येलो कलर कर दिया, मैं चाहता हूँ कि पूरा ही एक येलो ही हो जाए, पूरा येलो पार्ट मिल जाए मुझे पूरा इसका। तो मैं क्या करने वाला हूँ इसमें, मैं इसमें Format Painter यूज़ कर दूंगा। आप देख सकते हो ये पूरा एक्टिव हो चुका है। अब इसको आप चाहो तो पूरे में सिंगल बाय सिंगल आप ले सकते हैं, ठीक है, नहीं तो आप पूरे को सिलेक्ट करके पूरे को इसमें आप ले सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब हम बात करने वाले हैं नॉन एडजेसेंट सेल के लिए। नॉन एडजेसेंट सेल क्या होती है फ्रेंड, लाइक आपको, आप चाहते हो कि मैं पूरे डाटा को मैं हाईलाइट ना करके मैं पर्टिकुलर डाटा को हाईलाइट करना चाहता हूँ। लाइक मैं आईडी नंबर वन, आईडी नंबर तीन, आईडी नंबर पाँच, आईडी नंबर सात को हाईलाइट करना चाहता हूँ। तो इसमें आप Format Painter का यूज़ करके बहुत ही ईजीली आप इसको हाईलाइट कर सकते हैं। लाइक मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने कहा कि मैं इस आईडी को हाईलाइट करना चाहता हूँ, तो मैंने इस पर मैंने इसको पर्टिकुलर कलर दे दिया। मैं चाहता हूँ कि ये मैंने इसको पर्टिकुलर कलर दे दिया। अब मैं चाहता हूँ कि ये आईडी नंबर वन, थ्री, फाइव और सेवन ये हाईलाइट हो जाए ताकि मेरा जो डाटा है मुझे पर्टिकुलर हाईलाइट दिखे, ताकि मुझे कोई दिक्कत ना हो। तो मैं इस पूरे डाटा को Format Painter का यूज़ कर लूँगा, ठीक है। अब मैं इन सभी पे आपको जब इस पे ध्यान रखना है, जब आप Format Painter यूज़ करें तो जब आपको एडजेसेंट सेल में यूज़ करना है तो आपको डबल क्लिक करना पड़ेगा, तब जाके वो एडजेसेंटली काम करेगा। लाइक मैं आपको दिखाता हूँ, मैं डबल क्लिक करूँगा, अभी डबल क्लिक हो चुका है, अभी जाएगा नहीं। अब मैं इसको इस तरीके से ईजिली मैं एडजेसेंट के रूप में काम कर सकता हूँ। आप डबल क्लिक करेंगे तभी ये डबल काम करेगा, अदरवाइज ये सिंगल ही काम करेगा। मैं स्केप दबा दूंगा, ये डीएक्टिवेट हो जाएगा। स्केप दबाने पे डीएक्टिवेट हो जाता है। और बाकी से आप देख सकते हो, अगर मैं सिंगल क्लिक करता तो वह सिंगल बारी काम करता है, अगर मैं डबल क्लिक करूँगा Format Painter पे तो डबल बारी ये काम करेगा फ्रेंड, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है, बहुत ही एक यूज़फुल टूल है, आप इसका यूज़ करें। और इतना बेनिफिट टूल है कि आप इजीली अपने एक पर्टिकुलर बहुत बड़े गिवन डाटा को एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में ला सकते हैं। और कोई भी आप चाहते हो कि मैं किसी पर्टिकुलर डाटा को हाईलाइट करना चाहता हूँ तो इसके माध्यम से आप इजीली इसको हाईलाइट कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड आज के लिए इतना ही। तो फ्रेंड इसी तरह की एक्सेल इंपॉर्टेंट फीचर्स के लिए चैनल को subscribe and bell icon click करें ताकि आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एक्सेल के फीचर मिलते रहें। So thank you for watching my video friend, thank you, bye bye, thank you friends.